नमस्कार, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को।
आदिवासी दिवस और मुहर्रम के लिए रांची में 3000 जवानों की तैनाती, सुबह 6 बजे से बड़े वाहनों की एंट्री बंद। विश्व आदिवासी दिवस पर 9 अगस्त को मोराबादी में होने वाले कार्यक्रम व मुहर्रम को देखते हुए रांची पुलिस ने सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। राजधानी में मजिस्ट्रेट समेत 3000 पुलिस पदाधिकारी व जवानों की तैनाती की गई है। सुरक्षा में IRB, CRPF, rapid action police, JAP, जिला पुलिस व होमगार्ड को लगाया गया है। इस दौरान 6 ड्रोन सहित 400 सीसीटीवी कैमरे से भी नजर रखी जाएगी। अति संवेदनशील व संवेदनशील इलाके में डीएसपी स्तर के पदाधिकारियों के साथ क्यूआरटी को भी तैनात किया गया है। हालांकि मेन रोड में मुहर्रम का जुलूस नहीं निकलेगा, फिर भी सुरक्षा चाक चौबंद रहेगी। 9 अगस्त को विश्व आदिवासी दिवस व मुहर्रम को लेकर यातायात व्यवस्था में मामूली बदलाव किए गए हैं। 9 अगस्त की सुबह 6 बजे से रात 12 बजे तक शहर में बड़े वाहनों की नो एंट्री रहेगी। विश्व आदिवासी दिवस के कार्यक्रम में भाग लेने वाले वाहनों को छूट रहेगी। वहीं जरूरत के अनुसार राजधानी में छोटे वाहनों का रूट डाइवर्ट किया जाएगा। अंतिम सोमवारी पर दिखी पहाड़ी मंदिर में श्रद्धालुओं की भीड़। सावन की अंतिम सोमवारी पर रांची के पहाड़ी मंदिर में श्रद्धालुओं की हुजूम दिखी, जो भगवान शिव की पूजा अर्चना के साथ साथ जलाभिषेक किया। श्रद्धालुओं ने बताया कि पिछले 2 वर्षों से कोरोना के कारण पूजा करने का मौका नहीं मिल रहा था, लेकिन इस साल मंदिर पहुंचकर जल चढ़ाने का अवसर मिला है। इसलिए मंदिर परिसर में श्रद्धालुओं की भीड़ अधिक है। शिव भक्तों में उत्साह है, लेकिन दुकानदारों में खुशी नहीं है। सावन माह में मंदिर के बाहर सिंदूर, बेलपत्र, गंगाजल, रुद्राक्ष आदि सामान बेचकर कमाई करते हैं। इन छोटे व्यापारियों को इस बार भक्तों की भीड़ का लाभ नहीं मिला है। मंदिर के बगल में बेलपत्र, गंगाजल बेच रहे दुकानदारों ने बताया है कि कोरोना काल से पहले जिस प्रकार से सामान की बिक्री होती थी वह इस साल नहीं हुई है। श्रद्धालुओं की भीड़ जरूर है, लेकिन दुकानों में खरीदारी नहीं हो रही है। हर घर तिरंगा अभियान में पंचायतों के लिए खर्च की सीमा तय, 11 करोड़ रुपए की मिली स्वीकृति। पंचायती राज विभाग ने हर घर तिरंगा अभियान के लिए 15वें वित्त आयोग ने अनाबद्ध अनुदान मद से पंचायतों के लिए खर्च की सीमा तय कर दी है। ग्राम पंचायत को अधिकतम 2500 रुपये, पंचायत समिति सदस्य को 5000 व जिला परिषद सदस्य को 25,000 रुपये खर्च करने की स्वीकृति दी गई है। अभियान में लगभग 11 करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। इस अभियान के व्यापक प्रचार प्रसार के लिए पंचायत समिति एवं जिला परिषद सदस्य को बैनर, पोस्टर एवं प्रचार वाहन का जो उपयोग करने को कहा गया है। राज्य में करीब 4,500 ग्राम पंचायत, 265 पंचायत समिति व 24 जिला परिषद में इस पर काम होगा। वहीं पंचायती राज निदेशक राजेश्वरी बी ने आज़ादी के अमृत महोत्सव के मद्देनजर सभी उप विकास आयुक्तों को अभियान के सफल आयोजन को लेकर आवश्यक निर्देश दिए हैं। उन्होंने कहा है कि लोगों में देश जो है भक्ति की भावना जो भरने पर जो है काम करे। 13 से 15 अगस्त तक चलने वाले इस अभियान के दौरान सभी घरों पर तिरंगा फहराया जाना है।
बंगाल की खाड़ी में बन रहा कम दबाव का क्षेत्र, बुधवार तक झमाझम बारिश का पूर्वानुमान। झारखंड में आज से मौसम करवट ले रहा है। बंगाल की खाड़ी में बन रहे कम दबाव के क्षेत्र की वजह से झमाझम बारिश का पूर्वानुमान लगा गया है। मौसम विभाग के मुताबिक अधिकतर इलाकों में तेज हवाओं के साथ भारी वर्षा की संभावना जताई जा रही है। मौसम के बदलते करवट की वजह से कम बारिश के कारण सूखे जैसी स्थिति का सामना कर रहे झारखंड के किसानों में उम्मीद दिख रही है। मौसम विभाग के अधिकारी के मुताबिक आज दोपहर से ही मौसम में बदलाव दिख रहा है। ऐसी संभावना जताई जा रही है कि आज देर शाम तक भारी बारिश हो सकती है। बारिश का यह क्रम मंगलवार और बुधवार तक जारी रहने का पूर्वानुमान लगाया गया है। मौसम विभाग के मुताबिक वर्तमान में एक निम्न दबाव का क्षेत्र उत्तर पश्चिम और उड़ीसा से सटे पश्चिम मध्य बंगाल की खाड़ी और उससे सटे उत्तरी आंध्र प्रदेश के तटों पर स्थित है। इसी वजह से मौसम में बदलाव की उम्मीद दिख रही है। रांची मौसम विज्ञान केंद्र के प्रभारी अभिषेक आनंद के मुताबिक अगले 48 घंटों के दौरान उड़ीसा तट के निकट बंगाल की खाड़ी में बन रहे कम दबाव के क्षेत्र के चलते झारखंड के लगभग सभी इलाकों में सोमवार से अगले कई दिनों तक तेज हवाओं के साथ भारी वर्षा की संभावना है।
खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर।
जमशेदपुर में पति पत्नी की हत्या, नाबालिग बेटी गायब। जमशेदपुर शहर के टेलको थाना क्षेत्र के मनीफिट मंडल बस्ती में एक घर से संदिग्ध अवस्था में पति पत्नी का शव बरामद किया गया है। दोनों की हत्या तेज धारदार हथियार से की गई है। सोमवार सुबह शव बरामद होने की खबर से बस्ती में सनसनी फैल गई। वही सूचना मिलने पर पुलिस घटनास्थल पर पहुंचकर मामले की छानबीन कर रही है। मृतक की पहचान उनचालीस वर्षीय भूपेंद्र प्रसाद और उसकी पैंतीस वर्षीय पत्नी सबिता देवी के रूप में की गई है। दोनों की नाबालिग बेटी भी घर से गायब है। बताया जा रहा है कि वे कुछ दिन पहले ही दोनों जो है पति पत्नी मनीफिट मंडल बस्ती में रहने के लिए आए थे। सुबह जब घर से स्थानीय लोगों ने घर से खून बहता हुआ देखा तो इसकी सूचना पुलिस को दी गई, जिसके बाद घर का दरवाजा तोड़ने पर अंदर पति पत्नी की लाश मिली। दोनों के जो है शरीर पर धारदार हथियार और हथौड़े के प्रहार के निशान पाए गए हैं। दंपति की एक बेटी भी है जो घर से लापता है। पुलिस को कमरे से एक पत्र बरामद हुआ है। बताया जा रहा है कि पत्र जो है मृतक दंपति की बेटी द्वारा लिखा गया है। पत्र में लिखा है कि मैं आत्महत्या करने जा रही हूं। पुलिस ने उस पत्र को अपने कब्जे में ले लिया है और शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है। घटनास्थल पर पहुंचे एएसपी और सिटी एसपी के विजय शंकर ने आसपास के लोगों से पूछताछ की है। इस दौरान डॉग स्क्वाड की टीम को भी बुलाया गया है, जिसके जरिए पुलिस घटना को अंजाम देने वालों की पहचान करने की कोशिश कर रही है। पिछले 24 घंटे में सिर्फ उनतीस सौ इक्कीस सैंपलों की जांच में मिले तिरपन नए कोरोना संक्रमित। झारखंड में रोजाना संक्रमित मरीज मिल रहे हैं, लेकिन जांच की दायरा बढ़ने के बदले घट रहा है। पिछले 24 घंटे में स्थिति यह है कि सामान्य दिनों की तुलना में एक चौथाई यानी 25 प्रतिशत ही जांच हुई है। इसमें सिर्फ जो है तिरपन नए कोरोना संक्रमित मरीज मिले हैं। इनमें सबसे अधिक उन्नीस मरीज रांची में मिले हैं। इसके अलावा जमशेदपुर में ग्यारह, बोकारो में सात, देवघर में दो, हजारीबाग में चार, कोडरमा में दो, पलामू में पाँच, रामगढ़ में तीन मरीज शामिल हैं। राज्य में कोरोना के एक्टिव मरीजों की संख्या आठ सौ संतानवे है।
झारखंड के वकीलों का बढ़ी कोर्ट फीस के भुगतान से इनकार, काउंसिल ने सभी बार संघों को लिखा पत्र, 10 अगस्त से करेंगे आंदोलन। झारखंड के वकील बढ़ी हुई दर पर कोर्ट फीस का भुगतान नहीं करेंगे। बार काउंसिल ने आपात बैठक में निर्णय लेकर राज्य के वकीलों से बढ़ी हुई दर पर फीस का भुगतान नहीं करने को कहा है। इस संबंध में राज्य के सभी बार संघों को बार काउंसिल ने पत्र भेज दिया है। सरकार ने यदि फीस बढ़ोतरी वापस नहीं ली तो दस अगस्त के बाद पूरे राज्य के वकील लंबा आंदोलन चलाएंगे। झारखंड बार काउंसिल ने आंदोलन पर निर्णय लेने के लिए 10 अगस्त को एक आम बैठक बुलाई है, जिसमें सभी बार संघों के निर्वाचित पदाधिकारियों और काउंसिल के सदस्यों को आमंत्रित किया गया है। बैठक में आंदोलन की रणनीति बनाकर उसकी तिथि निर्धारित की जाएगी। पूरे राज्य में धरना और विरोध प्रदर्शन किया जा सकता है। लाल लाडली स्कीम में 15 अगस्त तक कर सकते हैं आवेदन। सीसीएल के लाल लाडली स्कीम के तहत 15 अगस्त तक आवेदन किया जा सकता है। आवेदन ऑनलाइन होगा। इस स्कीम के तहत सफल उम्मीदवारों को कंपनी अपने सीएसआर फंड से निःशुल्क प्लस टू की पढ़ाई कराती है, साथ ही आईआईटी की तैयारी कराई जाती है। इसमें चयनित आवेदकों को निःशुल्क खाने और रहने की सुविधा भी दी जाती है। पूर्व जो है सीएमडी गोपाल सिंह ने 10 साल पहले इस योजना की शुरुआत की थी। अब तक संस्थान ने कई जो आईआईटी और अन्य संस्थानों के इंजीनियर तैयार किए हैं। अंतिम सोमवारी पर कोडरमा में कावड़ पदयात्रा का आयोजन। ध्वजाधारी पहाड़ पर हजारों श्रद्धालु भगवान शिव का कर रहे हैं जलाभिषेक। सावन की अंतिम सोमवारी पर भक्तों में उत्साह देखा जा रहा है। हर साल की तरह इस बार भी कोडरमा में कावड़ पदयात्रा का आयोजन किया गया है, जिसमें हजारों श्रद्धालु शामिल हो रहे हैं। कावड़ पदयात्रा में शामिल से भक्त झरनाकुंड धाम से जल उठाकर जंगलों के दुर्गम रास्तों से होते हुए 15 किलोमीटर की पैदल यात्रा पूरी कर ध्वजाधारी पहाड़ पहुंचते हैं। इसके बाद 777 सीढ़ियों को चढ़कर पहाड़ पर बसे भगवान शिव का जलाभिषेक करते हैं। गौरतलब है कि कोरोना संक्रमण के कारण पिछले दो सालों से कोडरमा में कावड़ पदयात्रा का आयोजन नहीं किया जा रहा था, लेकिन कोरोना संक्रमण कम होने के बाद इस बार कोडरमा में हर साल की भांति इस बार कावड़ पदयात्रा का आयोजन किया गया। रांची के कांटाटोली बस स्टैंड में चली गोली। कांटाटोली बस स्टैंड में फायरिंग हुई है। फायरिंग करने वाले युवक को स्टैंड में मौजूद लोगों ने पकड़ा। गोली चलाने वाले युवक को स्थानीय लोगों ने पकड़कर खादगड़ा टीओपी को सौंप दिया है। झारखंड का बकाया एक लाख छत्तीस हजार करोड़ दिलाएं प्रधानमंत्री सीएम। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि झारखंड में विभिन्न कंपनियों के भू अर्जन रॉयल्टी के मद में करीब एक लाख छत्तीस हजार करोड़ रुपए बकाया है, लेकिन कंपनियां इसके भुगतान में कोई दिलचस्पी नहीं दिखा रही है। इस संबंध में कई प्रयास किए गए हैं पर फलाफल शून्य रहा है। सीएम ने प्रधानमंत्री से आग्रह किया है कि खनन कंपनियों पर झारखंड का बकाया पैसा दिलाने की पहल करे। मुख्यमंत्री रविवार को नई दिल्ली में नीति आयोग की शासी निकाय की बैठक में झारखंड की मांगों और हक को रखा। मुख्यमंत्री ने कहा कि नीति आयोग और केंद्र सरकार आदिवासी और पिछड़ा वर्ग के हितों को ध्यान में रखे।
सरकारी स्कूलों में इस माह 22 से 26 तक पेरेंट्स टीचर मीट। झारखंड के सरकारी स्कूलों में हर तीन माह में पेरेंट्स टीचर मीट होगी। अगस्त और नवंबर के बाद फरवरी 2023 में इसका आयोजन किया जाएगा। इस माह 22 से 26 अगस्त तक राज्य के सभी स्कूलों में पेरेंट्स टीचर मीट होगी। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने इसका शेड्यूल जारी कर दिया है। वहीं इसके बाद 21 से 26 नवंबर को और इसके बाद 20 से 24 फरवरी 2023 को पीटीएम होगी। झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद की राज्य परियोजना निदेशक किरण कुमार पासी ने सभी डीओ, डीएससी को निर्देश जारी कर दिया है। इसमें कहा गया है कि स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों के माता पिता व अभिभावकों को बच्चों को शिक्षा से जोड़ने, उन्हें संवेदनशील बनाने और लर्निंग गैप को कम करने के लिए स्कूल स्तर पर अभिभावक जो शिक्षक बैठक का आयोजन किया जाएगा।
तो ये थी आज की झारखंड के टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल news jharkhand चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज में।